नेक्स्ट है आलम, काफी विख्यात कवि रहे हैं रीतिकालीन कविता के। आलम जाति से ब्राह्मण थे, लेकिन प्रेम के कारण इन्होंने भी क्या किया, अपना धर्म परिवर्तन किया और मुसलमान बन गए। क्यों बन गए? क्योंकि इनको शेख नाम की एक रंगरेजिन, रंगरेजिन जो कपड़े रंगने का काम करते हैं वो रंगरेज कहलाते हैं, एक रंगरेजिन से इनको प्रेम हो गया था और प्रेम की कहानी भी बड़ी गजब की है। और शेख से प्रेम करने के कारण इन्होंने उनसे बाद में विवाह किया और विवाह कर, करने की वजह से ये जो है मुस्लिम बन गए, मुसलमान धर्म इन्होंने स्वीकार कर लिया। आलम को बाद में शेख से जहान नाम का एक बेटा भी हुआ और जो है शेख इस बारे में एक अपने एक कवित्व में जहान शब्द का इस्तेमाल करते हुए कह, कहती है। मुगल बादशाह से जब वार्तालाप चल रहा होता है उस दौरान वो हाजिर जवाबी देते हुए वो कवित्व बोलती है और वहां पर अपने पुत्र का नाम इस्तेमाल करती है। बादशाह पूछता है कि क्या आलम की पत्नी तुम ही हो? तो शेख जवाब देती है कि हाँ, आलम की पत्नी भी मैं हूँ, और आलम की पत्नी नहीं, वो सीधी सी जवाब देती है, हाँ मैं जहान की माँ हूँ, ऐसा जवाब देती है वो अपने कवित्व के माध्यम से। औरंगजेब के दूसरे बेटे थे मुअज्जम, और वो मुअज्जम बाद में बहादुर शाह के नाम से जो है गद्दी पर बैठे। दोनों नाम याद रखिएगा, मे भी हो सकता है बहादुर शाह आ जाए या मुअज्जम आ जाए, दोनों एक ही है। असली नाम मुअज्जम था और उनका जो शासकीय नाम था वो था बहादुर शाह। बहादुर शाह के आश्रय में रह करके ये काव्य रचना किया करते थे। कौन? आलम। और बाद में आलम और शेख दोनों एक दरबार के ही हिस्से हो गए थे, लेकिन निकाल दिए गए। आलम का कविता काल भी संवत 1740 से 1760 के आसपास माना जा सकता है। ये भी एक तरीके से आलोचकों के द्वारा और साहित्य इतिहासकारों के द्वारा माना हुआ समय है, कोई प्रमाणिक समय नहीं मिलता है कि कि, कितने समय तक ये दरबार में रह करके, मुगल दरबार में रह के काव्य रचना किया करते थे। बाद में इनकी कविताओं का एक संग्रह आया आलम के लिए, जो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुआ, आलम और शेख की संयुक्त कविताओं का। जैसे आधुनिक काल में आपने पढ़ा होगा कुछ उपन्यास मन्नू भंडारी का और राजेंद्र यादव का। कौन सा उपन्यास है जो दोनों ने मिलकर लिखा है, याद है किसी को? मन्नू भंडारी और राजेंद्र यादव का कौन सा उपन्यास है जो उन्होंने साथ मिलकर लिखा है? राजेंद्र यादव और मन्नू भंडारी दोनों पति पत्नी थे ना, महाभोज नहीं है। और किसी को याद है? बहुत प्यारा सा नाम है, एक इंच मुस्कान।
पति पत्नी ने दोनों ने साथ में मिलकर ये उपन्यास लिखा था। हाँ, तो उसी तरह से रीतिकालीन कविता में भी शेख और आलम की जो जोड़ी है वो साथ में काव्य रचना करती थी और इतने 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 गुथे हुए उनके कवित्व और सवैये हैं कि आप जो है ना पता नहीं कर सकते कि कहाँ परिवर्तन हो रहा है। थोड़ा सा भाषा का अंतर आते ही आप पकड़ सकते हैं और वो भी बहुत गहन अध्ययन के बाद। कुछ साहित्य इतिहासकारों ने और कुछ आलोचकों ने, समीक्षकों ने शेख की पंक्तियां अलग करके भी देखी हैं भाषा के प्रयोग के आधार पर। वो उर्दू भाषा के शब्दों का प्रयोग ज्यादा करती है। आलम के लिए एक संयुक्त संग्रह था इनका जो प्रकाशित हुआ था। इसके अलावा भी कुछ रचनाएं लिखी है इन्होंने। आलम और शेख दोनों रेख्ता और उर्दू में भी रचनाएं किया करते थे। इनके कुछ उर्दू और रेख्ता भाषा के शब्द भी सॉरी कवित्व भी प्रसिद्ध हुए। शेख भी बहुत अच्छी कवयित्री थी, वो अच्छी कविता कर कर सकने में समर्थ थी और आलम के साथ प्रेम होने की एक बहुत ही अजीब सी कहानी है जो नाटकीय लग सकती है। एक बार आलम ने पगड़ी पगड़ी रंगने के लिए दी। पुरानी प्रथा के अनुसार पगड़ी रंगने का अर्थ क्या होता था, पूरी की पूरी ड्रेस भेजी जाती थी और विशेष करके जो राज दरबारों के लोग हुआ करते थे या फिर रॉयल फैमिली से जो लोग हुआ करते थे उनकी पगड़ी रंगने के लिए जाया करती थी कोई भी विशेष अवसर पर रंगरेजों के यहाँ पर। तो ऐसे ही आलम की भी एक बार पगड़ी रंगने के लिए भेजी गई। भूल से उसमें एक कागज की चिट चली गई जो बंधी हुई थी पगड़ी के साथ में। उस चिट में दोहे की एक आधी पंक्ति लिखी हुई थी, शायद आलम लिख रहे थे, उसको पूरा नहीं कर पाए और बांध करके अपनी पगड़ी में खोस ली थी। आधी सी पंक्ति थी। पंक्ति क्या थी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछी जाती है बहुत बार। कनक छड़ी सी कामनी काहे को कटी छीन। छीन का मतलब क्षीण, कमजोर, कटी मतलब कमर, कनक छड़ी, कनक का मतलब क्या होता है, सोना, और धतूरा भी होता है, यहाँ पर सोना है, गोल्ड। छड़ी, छड़ी के समान, कनक छड़ी सी कामिनी काहे को कटी छीन। शेख ने इसको पढ़ा और इस दोहे को पूरा किया। अगली पंक्ति में वो क्या लिखकर भेजती है, कटी को कंचन कटी विधि कुचन मध्य धरी दीन। कटी का मतलब कमर बता दिया ना, कमर का जो ये मांस था, कमर का ये जो हिस्सा था वो भर दिया कहाँ, कुच में, इसलिए जो है कमर पतली है, इसी कारण से कमर क्षीण हो गई है इस कनक छड़ी सी कामनी की।
जब ये चिट पढ़ी वापस से आलम के पास गई, आलम ने इसे पढ़ा तो वो उसी वक्त जो है शेख के प्रेम में पड़ गए और अंत में उनसे शादी भी कर ली। शेख से शादी करने के बाद आलम क्या बन गए? मुस्लिम बन गए। पहले ब्राह्मण थे। क्या विशेषताएं हैं आलम की और शेख की? यहाँ पर हमें संयुक्त रूप से पढ़ना होगा। आलम और शेख दोनों का काव्य एक साथ में है, अलग से नहीं है, इसलिए आलम और शेख दोनों की संयुक्त रूप से काव्य की विशेषताएं हैं। रीतिबद्ध रचना करने वाले कवि नहीं थे, रीतिमुक्त कवि रचना करने वाले दरबारी कवि थे। पहले जरूर उन्होंने कुछ रीतिबद्ध रचनाएं की है। रीतिबद्ध रचनाएं करने का अर्थ है जो परंपरागत तरीके से कविता होती थी दरबारों में, उस तरीके की रचनाएं की, लेकिन वो जो है एक पुस्तक के आकार में नहीं मिलती है ना, वो स्वतंत्र पद रचनाएं हैं। प्रेमोन्मत्त कवि थे और उनकी अपनी तरंग के अनुसार ये रचना किया करते थे। और बाद में जब शेख से प्यार हो गया तो उनको दरबार से निकाल भी दिया गया। प्रेम की पीड़ या इश्क का दर्द इनके एक एक वाक्य में भरा हुआ मिलता है। सारे कवि जो रीतिमुक्त धारा के कवि हैं उनकी एक ये विशेषता तो है सबकी, उन्होंने अपने प्रेम की पीड़ा को, उन्होंने अपने प्रेम के इश्क के दर्द को अभिव्यक्त किया है। उत्प्रेक्षाएं भी इन्होंने बड़ी अनूठी और बहुत ज्यादा इस्तेमाल की है। इस हिसाब से उनका साहित्य जो है कलात्मक तेवर वाला साहित्य है। जैसे बोधा का साहित्य सरलता को अनुसरण करता है, आलम का साहित्य जो है वो कहीं ना कहीं कलात्मकता से युक्त है, बनावटी सा लगता है थोड़ा सा, अतिशयोक्ति पर उनका जो काव्य है वो हमें भान होता है। हम्म। भाषा भी परिमार्जित है, शुद्ध भाषा है। उर्दू भाषा उर्दू भाषा के शब्दों का प्रयोग ये करते हैं, रेखता उर्दू की शब्दों का प्रयोग करते हैं। भाषा सुव्यवस्थित है, पर कहीं कहीं पर उसमें अवधी या पूर्वी Hindi का प्रयोग होता है। पूर्वीय भाषा का इस्तेमाल कहीं कहीं पर वो करते हैं, जैसे दीन कीन जीन, जैसे अभी अभी हमने पढ़ा था जो आधा पद था, कनक छरी सी कामनी काहे को कटी छीन, छीन शब्द है ना, ये पूर्वीय भाषाओं के शब्द है। कुचन मध्य धर दीन, दीन मतलब दिया, ये पूर्वीय भाषाओं के शब्द है जो आपको शेख और आलम की कविता में देखने को मिलेंगे। और भी बहुत सारे शब्द है, जैसे चुनियो, दीनियो, इस तरह के शब्द हैं जो आपको शेख और आलम की कविता में देखने को मिलेंगे और ये सब पूर्वीय भाषाओं के शब्द हैं, अवधी या पूर्वी भाषा के शब्द इस्तेमाल करते हैं। वो खुद को प्रेम दीवाना कहते हैं और इसी वजह से ये बात कही गई कि वो प्रेमोन्मत्त कवि है, प्रेमोन्मत्त कवि है और अपनी तरंग के अनुसार रचना करते हैं, बाह्य दबाव वो नहीं स्वीकार करते हैं, इसी वजह से वो स्वच्छंदतावादी परंपरा को अपनाते हैं, इसी वजह से वो जो दरबारी काव्य परंपरा थी उसको त्यागते हैं, अपने आप में और अपने मनवाद में विश्वास करते हैं। दिल से दिलासा दीजिए हाल के न ख्याल हुजे, बेखुद फकीर वह आशिक दीवाना है। अपने बारे में ही वर्णन कर रहे हैं कि जो जो कुछ भी हो जाए, अच्छा बुरा, सकारात्मक नकारात्मक कुछ भी हो जाए, वो अपने आप को अपने दिल से दिलासा देता है। दिल से दिलासा दीजिए हाल के न ख्याल हुजे, वो हाल पर नहीं चलता है बल्कि हर हाल में मस्त रहता है। और ऐसा व्यक्ति कौन होता है? बेखुद फकीर, खुद से मुक्त फकीर और आशिक दीवाना व्यक्ति होता है। इसलिए वो क्या कहते हैं अपने आप को? वो अपने आप को प्रेम दीवाना कहते हैं, अपने आप को आशिक दीवाना कहते हैं। दीवाना और आशिक शब्द इस्तेमाल भी जो है उर्दू फारसी में इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है, रेख्ता में इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है। और इसके अनुसार वो व्यक्ति जो संसार के बंधनों से मुक्त हो जाता है वो दीवाना कहलाता है। हाँ, जिस जिसने ईश्वर का दीदार कर लिया है, ऐसा व्यक्ति जो खो जाता है अपने आप में ईश्वर को प्राप्त करने में, वो दीवाना है। तो कहीं ना कहीं, जैसा मैंने घनानंद के समय कहा था, कहीं ना कहीं सूफी काव्य धारा का प्रभाव कहें या फिर सूफी काव्य धारा की तर्ज कहें, रीतिमुक्त कवियों के यहाँ पर भी आपको एक डोर पकड़ने को मिल जाती है, क्योंकि ये लोग जो है श्रृंगारिक रचनाएँ किया करते थे। इन इस इसके पीछे कोई धार्मिक महत्व नहीं था, विशेष करके मुस्लिम धर्म से आ, कोई कनेक्शन नहीं था। इस वजह से सूफी काव्यधारा में न आकर के ये रीतिमुक्त काव्यधारा की कविताएँ हैं। क्लियर? आलम की कविता के कुछ उदाहरण देख लीजिए। आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया कि कुछ पूर्वीय भाषा शब्दों का इस्तेमाल किया है, जैसे गुनियो, चुनियो, धुनियो करे, सुनियो करे, है ना, इस तरीके के शब्द जो साहित्यिक भाषा होती है उससे बाहर पटक देते हैं। एक दोष होता है कविता में। कौन सा दोष? जहां पर कोई कवि साहित्यिक भाषा का प्रयोग न करके ग्रामीण संस्कृति की भाषा का प्रयोग करे या ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करे जिनके द्वारा साहित्यिक मर्म उस शब्द का खत्म हो जाए, एक नया ही रूप ले ले। ऐसे शब्दों के यहाँ ऐसे शब्दों को प्रयोग करते समय कविता में एक दोष उत्पन्न हो जाता है, और वो दोष कौन सा है, कोई नाम बताएगा?
सिंपल सा दोष है। ग्रामीण भाषा के शब्दों का इस्तेमाल करें। पूरबिया प्रॉपर भाषा नहीं है ना, एक बोली है एक तरीके की, तो ग्रामीण भाषा हो गई वो। और जहां पर ग्रामीण भाषा के शब्दों का इस्तेमाल होता है वहां पर ग्राम्यत्व दोष आता है। जैसे उदाहरण के तौर पे आपने कुछ कविताओं में देखा होगा, बहुत ज्यादा ग्रामीण भाषा के या फिर स्थानीय बोलियों के शब्दों का इस्तेमाल कर लिया जाता है। पड़ियो खटोले में रहे, अब ये खटोले शब्द कोई साहित्यिक शब्द नहीं है और साहित्यिक भाषा में इसका प्रयोग कभी नहीं किया जाता है। इस वजह से यहाँ पर कौन सा दोष आ जाता है? ग्राम्यत्व दोष आ जाता है। चलिए इनको हम आगे पढ़ेंगे ही, वैसे जब हम काव्य दोष पढ़ेंगे उस समय। दो चीजें अभी अभी तुरंत मैंने बताई थी आलम की और शेख की कविता के बारे में कि ये प्रेमोन्मत्त है, पहली विशेषता। दूसरी विशेषता क्या है? अपने तरीके से और अपने ढब से ये काव्य रचना करते हैं ना, अपनी अभिव्यक्ति करते हैं। मनवादी कवि है, लगभग सारे के सारे रीतिमुक्त कवि मनवादी ही है। उसका उदाहरण देखिए ये वाला, इनको नहीं है उस चीज का भान कि अगर मैं इतनी श्रेष्ठ साहित्य रचना कर रहा हूं और इस रचना के दौरान मैं अगर ग्रामीण भाषा के या फिर चलता हुआ भाषा के शब्दों का इस्तेमाल करूं, जिसको भाषा का दर्जा भी नहीं है, बोलियों के शब्दों का इस्तेमाल करूं, तो मुझे कोई प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर से किसी प्रकार से जो है साहित्यिक नुकसान हो सकता है, वो भी इनको भान नहीं है। वजह क्या है? वो उन्मत्त है, वो अपने को आपको अभिव्यक्त करना चाहते हैं, भले ही उनकी भाषा की दृष्टि से कविता खारिज हो जाए। और रीतिकाल की कविता खारिज हुई है, अगर चलता हुआ भाषा के शब्दों का इस्तेमाल किया है, बोलियों के शब्दों का इस्तेमाल किया है, ऐसे में आचार्य कवियों ने उस कविता को ध्वस्त निरस्त कर दिया है। इसी वजह से उदाहरण देते समय रीति मुक्त कवियों की रचनाओं के उदाहरण नहीं दिए जाते हैं, ये ध्यान रखना। रीति मुक्त कवियों की रचनाओं के या फिर उनके द्वारा जो रची गई कविताएं हैं उनके उदाहरण नहीं दिए गए कहीं पर भी। अब इतना बड़ा रीतिबद्ध काव्य है, उनको पढ़ लीजिए, या जहां पर काव्यांग विवेचन की बात की जाती है वहां उनको चेक कर लीजिए, एक भी कविता उदाहरण के तौर पर रीति मुक्त कवियों की नहीं है। भले ही बाद के समय में रीतिबद्ध धारा से संबंधित कोई रचना लिखी गई है तब भी उसका इस्तेमाल नहीं किया है। वजह क्या है? क्योंकि ये अपने तरीके से चलते हैं, फिर इनकी कविता के उदाहरण नहीं दे सकते। भले ही छंद वो इस्तेमाल कर रहे हैं जो पुराना पैटर्न है, पद्धति है, उसी के अनुसार, परंपरा के अनुसार, लेकिन उसके बाद भी उसका उदाहरण वहां पर नहीं प्रस्तुत किया गया है। ये कुछ वैसा ही था जैसे आप मान लीजिए एक आ, कोई बहुत बड़े होटल की पार्किंग का मेंबरशिप लेते हैं या कोई क्लब का मेंबरशिप लेते हैं और वहां महीने में एक आध बार जाते हैं, लेकिन जाते हैं तो आपको जो है सारी सुविधाएं मिलती है।
दूसरा, कोई आदमी जो भले ही वहां वहां से रोज गुजरे लेकिन उसके बाद भी उसको अंदर एंट्री नहीं होती है या उसका कोई महत्व नहीं होता है उस एरिया में। ये कुछ वैसा ही था। भले ही इन लोगों ने जो है छंद वही इस्तेमाल किए जो रीतिबद्ध काव्यधारा के कवियों ने किए, अलंकार वही इस्तेमाल किए हैं, सब कुछ वही इस्तेमाल किया है, बस अपना कहने का ढब तरीका अलग था, बात को कहने का, अपने आप को अभिव्यक्त करने का तरीका अलग था। और दूसरा, काव्य नायक और नायिका इन्होंने अपने तरीके से चयनित किए। रीतिबद्ध कवि जो थे, आचार्य कवि जो थे, उन आचार्य कवियों के बताए रास्ते पर ये नहीं चले, इस वजह से ये पृथक हो जाते। देखिए, इतना अच्छा और एक तरीके से संयोग और वियोग का मिश्रण करते हुए ये छंद लिखा गया है, लेकिन भाषा के स्तर पर इन्होंने एक छोटी सी चूक की और उस वजह से ये जो छंद है वो अंडरलाइन किया जाता है। जाथल कीन विहार अनेकन ताथल कांकरी बैठी कांकरी बैठी चुन्यो करे, जा रसना सु करी बहु बातन ता रसना से चरित्र गुन्यो करे, आलम जौन के कुंजन में करी, ये जौन शब्द भी पुरबिया का ही है। आलम जौन से जौन से कुंजन में करी केली जहां तहां अब शीस धुन्यो करे, नैनन में जे सदा रहते तिनकी अब कान कहानी सुन्यो करे। विशेष करके वियोग वर्णन है, लेकिन जब वो उसको याद करता है तो ये संयोग की दशा में पहुंच जाता है, संयोग का आनंद प्राप्त करने लगता है। जिस स्थल पर, जिस जगह पर विहार किए थे, प्रेमोन्मत्त होकर के अनेक विहार किए थे, वहीं पर बैठकर अब कांकर, कांकर मतलब पत्थर चुनता है वो। और पत्थर कौन चुनता है जनरली? जो पागल हो जाता है, है ना, उस वो व्यक्ति क्या करता है, पत्थर चुनता रहता है रास्ते में से। जहां रसनासी करी बहुबातन ता रसना सुचरित्र गुण्यो करे। जिस रसना का अर्थ होता है जीभ, जिस जीभ से हमने एक दूसरे की प्रशंसा की, एक दूसरे की बात बातें की, एक दूसरे के बारे में एक दूसरे से बातें साझा की, उसी रसना से अब वियोग में मैं क्या करता हूं, उसके चरित्र को गुनता हूं। गुनता हूं मतलब चरित्र को बताता रहता हूं। किसके माध्यम से? कविता के माध्यम से। आलम जौन से कुंजन में करी केली तहां अब शीस धुन्यो करे। जौन से मतलब जिन कुंज में, बाग बगीचों में कभी मिलकर केली की, प्रेम क्रीड़ा की, अब वहीं पर बैठ करके मैं अपना शीश धुनता हूं, सिर धुनता हूं वहां पर बैठकर। क्योंकि कैसा समय था और आज का समय कैसा है। नैनन में जो सदा रहते तिनकी अब कान कहानी सुन्यो करे। जो हमेशा आंखों में बसते थे, प्रेम आंखों के रास्ते से होता है ना, तो जो हमेशा आंखों में बसते थे अब उनकी कहानी कान दूसरों से सुनता है।
कितना मर्मस्पर्शी वर्णन है, लेकिन भाषा का प्रयोग वो अपने तरीके से करते हैं, इस वजह से वो जो है एक अलग धारा के कवि है। नेक्स्ट नेक्स्ट छंद भी कुछ वैसा ही है जो उनकी काव्य प्रतिभा को ही बताता है। आप इसको भी ध्यान रखिए। ये वाला जो है ना छंद, जहाँ थल की ने बिहार अनेक ताथन का करे बैठी चुनियो करे, इन पंक्तियों को जरूर याद रखना, पूछी जाती है बहुत बार नेट के एग्जाम में तो बहुत बार आ, मिलान वाले प्रश्नों में पूछी गई है। ठीक है, वैसे ही इस छंद की कुछ पंक्तियां याद रख लीजिए, ये भी याद रखिए लास्ट की दो पंक्तियां। ये शेख शब्द आया है, का मतलब है शेख की रचना है ये, है ना। शेख और आलम दोनों ने मिलकर रचनाएं की है। तीन चार पांच, हम्म। शेख की प्रसिद्ध रचनाएं कौन कौन सी है? सॉरी, आलम की, आलम और शेख की दोनों की प्रसिद्ध रचनाएं। एक है माधवानल काम कंदला, माधवानल काम कंदला, श्याम स्नेही, सुदामा चरित भक्तिपरक है ये, और आलम के लिए जो बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, माधवानल काम कंदला और आलम के लिए ये सबसे प्रसिद्ध रचनाएं शेख और आलम की। माधवानल काम कंदला में क्या है? दोहा और चौपाई शैली में रचना लिखी गई है ये। देखिए छंद के स्तर पर वही परंपरा का ही अनुसरण कर रहे हैं। पांच अर्धलियों के बाद में एक दोहा या सोरठा इस्तेमाल किया है। कोई वैसा नहीं है कि रीतिबद्ध कवियों या रीतिसिद्ध कवियों की तरह जो है एक अलग पैटर्न बनाते हैं, वही पैटर्न इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन रचना का विषय अपने तरीके से जो है चयनित करते हैं। और खास करके अगर आप पूरा काव्य इनका विवेचित करें तो जो आलम के लिए ना वही पूर्ण रूप से, क्योंकि शेख सॉरी आलम और शेख ने भी दरबार में रहकर के काव्य रचनाएं की थी ना, तो इनके यहाँ पर भी रीतिबद्ध कवियों की छाया स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। तभी तो ये जो है दोहा चौपाई शैली का इस्तेमाल करते हैं, दूसरे रीतिमुक्त कवि शैली का इस्तेमाल नहीं करते, न के बराबर। अर्धलियों के बाद में कोई एक छंद रखने की परंपरा ये भी वहां से आती है, रीतिबद्ध कवियों से आती है। और इस रचना में अकबर ने टोडरमल का उल्लेख, सॉरी अकबर व टोडरमल का उल्लेख भी इस रचना में मिलता है। इसका मतलब ये दरबारी काव्य से प्रेरित रचना है और कुछ कुछ जानकारियां जो है दरबार से संबंधित भी इसमें रखी गई है। ओके, श्याम स्नेही, ये दूसरा प्रबंध काव्य है, ये भी प्रबंध काव्य है। कृष्ण और रुक्मणी के विवाह पर आधारित है। कुल मिलाकर ये भक्ति परक रचना है और प्रारंभ में शिव पार्वती और गणेश की वंदना की गई है। जैसा रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि या रीति सिद्ध काव्यधारा के कवि करते हैं मंगलाचरण, ठीक वैसा ही मंगलाचरण इस रचना में भी किया गया है। ग्यारह अर्धलियों के बाद एक दोहा रखा गया है। ग्यारह चौपाइयों के पंक्तियों के बाद में एक दोहा इस्तेमाल किया गया, मतलब ये भी योजना के तहत किया गया, बना रच, रचा गया एक काव्य है, प्रबंध काव्य है। माधवानल कामकंदला भी क्या है? प्रबंध काव्य है। जहां पर ये योजना मिल जाती है ना, छंदों का विधान है ना, दोहा चौपाई शैली या फिर दोहा चौपाई सोरठा शैली, उसका मतलब क्या है? वो प्रबंध काव्य है। ये दोनों ऐसी रचनाएं हैं जो दरबारी काव्य से और रीतिबद्ध काव्यधारा से प्रेरित और प्रभावित रचनाएं हैं। क्लियर। नेक्स्ट है सुदामा चरित। इक्यावन रेख्ता बंदों की एक अल्प काव्य कृति है रेख्ता बंद। जिस प्रकार से रेख्ता भाषा में छंदों को इस्तेमाल किया जाता है, जैसे Hindi में छंदों को इस्तेमाल किया जाता है वैसे ही रेख्ता में भी किया जाता है। तो इक्यावन रेख्ता बंद इस रचना में इस्तेमाल किए गए। अवधि और ब्रज भाषा मिश्रित रचना है ये। और कैसी रचना है? भक्ति परक रचना है। और ये आलम की अकेले की रचना है। अरबी फारसी शब्दों से युक्त रचना है, क्योंकि आलम जो है मुगल दरबार में रह करके रेख्ता में भी रचनाएं किया करते थे। रेख्ता क्या है? रेख्ता शब्द पहले कभी पढ़ा है? पहले कहीं रेख्ता शब्द आया?
सर रेख्ता जो होता है जैसे गजल होती है, तो गजल में सर गजल का एक स्टैंजा होता है, जैसे सर शायरी, शायरी उसकी सर दो लाइनें होती हैं जो एक दूसरे से स्वतंत्र होती हैं, और उसी तरह से सर रेख्ता भी होता है सर, उर्दू की एक शैली है।
हम्म। हाँ, आपने वो वीडियो देखा होगा अमीर खुसरो वाला,
हाँ सर।
उसमें जिक्र किया इस चीज का। और एक बार ये फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम में क्वेश्चन भी आया था। वास्तव में रेख्ता क्या है? शैली है काव्य लेखन की। जैसे आ, आपने देखा डिंगल और पिंगल, डिंगल और पिंगल भाषाएं नहीं बल्कि भाषा शैलियां हैं, ठीक है। ठीक वैसे ही रेख्ता भाषा शैली है। क्लियर। कोई भी काव्य रचना उर्दू में, उर्दू फा, अरबी फारसी में करने की एक काव्य शैली इस्तेमाल की जाती थी रेख्ता में। और शुरू से लेकर के अभी तक, अभी तक भी बहुत सारे लोग जो है रेख्ता का इस्तेमाल करते हैं। गालिब ने कहा है ना, सॉरी हाँ उर्दू की शैली है।
गालिब के बारे में, गालिब रे, गालिब रेख्ता के उस्ताद थे और जो दीवान लिखते थे ना वो रेख्ता के उस्ताद माने जाते थे। गालिब का भी दीवान प्रसिद्ध है। मीर ने भी दीवान लिखा और मीर ने एक शेर में ये कहा, रेख्ता के उस्ताद तुम ही नहीं हो गालिब, कहते हैं किसी जमाने में मीर भी था। का मतलब मीर और गालिब दोनों रेख्ता के उस्ताद रहे। उस्ताद उसको कहा जाता है, उर्दू में उस्ताद उस व्यक्ति को कहा जाता है जैसे Hindi में आचार्य कवि थे ना। उस्ताद परंपरा आज भी चलती है उर्दू भाषा में। जैसे आज आचार्य कवियों की परंपरा लगभग खत्म सी हो गई है। आप नाम जरूर लगा सकते हैं किसी के आगे कि वो आचार्य कवि हुए हैं। उर्दू शब्द बाद में क्या था, हम्म प्रचलित हुआ है पहले रेख्ता शब्द, बिल्कुल करेक्ट। वो शैली थी, भाषा शैली थी, है ना, क्योंकि बहुत सारी भाषाएं मिल जाती है। जब हम उर्दू की बात करते हैं तो बहुत सारी भाषाएं मिल जाती है और बहुत सारी शैलियों का मिश्रण हो जाता है, एक नई शैली का जन्म होता है, एक एक नए तेवर की भाषा बनती है उससे, और इस वजह से उसको एक अलग नाम देना लाजमी है और हम उसको उर्दू कहते हैं। जिहाल मिस्किन मुकुन तगाफुल चुराए नैना बनाए बतिया, अमीर खुसरो की पंक्ति है जो बाद में एक फिल्म में गुलजार ने इस्तेमाल की है। वो भी उसकी भाषा पूछी थी एक बार फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम में, उसकी भाषा पूछी थी कि कौन सी भाषा में आ, लिखा गया, लिखी गई पद रचना है। अमीर खुसरो की पद रचना थी
सर एक गाना है जिहाल मस्त।
मिस्किन मुकुंद तगाफुल। हाँ, वो गाना गुलजार ने लिखा, एक्चुअल में वो अमीर खुसरो की कविता है। कृष्ण और निर्धन सुदामा के मिलन का वर्णन इस सुदामा चरित में किया गया है, मतलब भक्ति परक ही रचना है, कृष्ण सुदामा के मिलन का वर्णन किया है। इसी रचना पर नरोत्तम दास ने सुदामा चरित नामक काव्य रचना की की है। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है सुदामा चरित। नरोत्तम दास की भी बहुत प्रसिद्ध रचना है ब्रजभाषा में सुदामा चरित, बहुत ही शानदार भाषा शैली है, बेहतरीन भाषा शैली का प्रयोग करते हुए जो है नरोत्तम दास सुदामा चरित लिखते हैं। ये सुदामा चरित किससे प्रभावित होकर लिखी है नरोत्तम दास ने?
आलम से।
आलम से। और एक और रचना आलम की जो एक बड़ा आधार बना देती है, माधवानल काम कंदला। बहुत सारे लोग जो है इस रचना को आधार बना करके लिखते हैं।
सर इसी का नाम इश्कलता है ना?
हम्म किसका?
इसी माधवनल कामकंदला का ही
माधवानंद काम, हाँ हाँ हाँ।
इश्कलता है ना सर? ओके।
और ये कवित और सवैया में लिखी गई किताब है सुदामा चरित। नरोत्तम दास इसको सवैया में लिखते हैं। नेक्स्ट है आलम केली। ये ये बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। सुदामा चरित की प्रसिद्धि का कारण सिर्फ ये है कि उस पर बाद में एक अच्छी रचना लिखी गई। ये बहुत संक्षिप्त रचना थी। जो आलम की जो रचना है ना, बहुत संक्षिप्त है, सिर्फ इक्यावन रेखता बंदों में लिखी गई एक बहुत छोटी सी काव्यकृति थी। लेकिन बाद में इस पर एक विस्तृत काव्य लिखा गया और वो था सुदामा चरित, नरोत्तम दास स्वामी का। आलम केली 1922 में प्रकाशित की गई, किसके द्वारा? लाला भगवान दीन। ये नाम भी बार बार आपने सुना होगा, कई बार सिर्फ दीन इस्तेमाल किया जाता है, सिर्फ दीन। एक बार शायद अपने वीडियो में भी एक क्लास में दीन शब्द ही आया था, सिर्फ दीन जहां पर भी आए ना रीतिकाल में, दीन का मतलब लाला भगवान दीन है, क्योंकि इन्होंने भी काफी रिसर्च किया, काफी चीजें जो है जुटाई है रीतिकाल के संदर्भ में। 1922 में आलम केली का प्रकाशन किया गया लाला भगवान दीन के द्वारा। मतलब ये किताब पहले से मौजूद थी लेकिन पांडुलिपि के तौर पे कहीं संग्रहित थी, उसको एक किताब की शक्ल बाद में दी गई। फुटकर कविताएं हैं आलम और शेख की, दोनों ने मिलकर जो कविताएं लिखी थी वो। और ये रचना आलम द्वारा सबसे जो चर्चित रचनाएं हैं उनमें से एक है। आलम की चार रचनाएं ना आलम के लिए सबसे ज्यादा चर्चित है। फिर माधवानल काम कंदला, इश्कलता कहते हैं उसको। सुदामा चरित जो रेख्ता में लिखी गई किताब है, ये भी ध्यान रखा रखना। भाषा कौन सी उसकी? अवधि और ब्रज है। और सिर्फ इक्यावन रेख्ता बंदों में उसको पूरी की पूरी सुदामा मिलन की कहानी को लेखक ने, सॉरी कवि ने लिखा है। बाद में इस रचना पर नरोत्तम दास स्वामी ने सुदामा चरित नामक काव्य की रचना की जो बहुत ज्यादा प्रसिद्धि को पा गया। आलम का कविता काल लगभग, वो भी लगभग है, ठीक है, सोलह सौ तिरासी से लेकर के सत्रह सौ के आसपास तक माना जाता है, लगभग लगभग है ये आलम और शेख का रचना काल है। एक और खास बात जो आलम के संदर्भ में कही जाती है, एक सेकंड मैं यहाँ पे लिख के बता देता हूँ।
हम्म। आलम को उनकी काव्य कला के कारण दो कारण हैं जिन, जिसकी वजह से इनको इन कवियों के साथ या इन कवियों जैसा गिना जाता है। एक रसखान के साथ आलम का नाम जोड़ा जाता है उनकी काव्य कला की दृष्टि से, और दूसरा घनानंद का। घनानंद स्वच्छंद परंपरा के प्रतिनिधि कवि हैं। आलम भी ठीक वैसे ही व्यवहार वाले कवि हैं। वैसे तो देखा जाए तो बोधा भी उसी प्रकार के कवि है जैसे घनानंद है, लेकिन आलम जो है अपनी प्रवृत्ति को, इस स्वच्छंदवादी प्रवृत्ति को अपने काव्य के माध्यम से भी साबित करते हैं और वो ये बताते हैं कि मुझमें ठीक वैसे ही गुण हैं काव्य रचना करने के। बोधा पीछे छूट जाते हैं क्योंकि बोधा की भाषा जो है ना उतनी ज्यादा साहित्यिक नहीं है, सरल साधारण और ग्रामीण भाषा के शब्दों का इस्तेमाल वो बीच बीच में कर लिया करते हैं। आलम की भाषा तगड़ी है, दमदार है और तत्कालीन भाषाओं में जो लोग उर्दू शब्दों का इस्तेमाल करते थे, अरबी फारसी के शब्दों का इस्तेमाल करते थे, वो ज्ञानी गिने जाते थे ना। उनको जैसे आज के समय में अंग्रेजी बोलने वाला व्यक्ति या फ्रेंच जर्मन बोलने वाला व्यक्ति ज्ञानी ज्यादा गिना जाता है ना, ठीक वैसे ही उस समय उर्दू भाषा का इस्तेमाल करने वाला कवि ज्यादा ज्ञानी समझा जाता था। तो आलम दक्ष थे उस भाषा के प्रयोग को लेकर के और किया भी अपने काव्य में। जैसे घनानंद दक्ष है तत्सम शब्दावली को और ब्रज भाषा शब्दावली को प्रयोग करने में, ठीक वैसे ही प्रयोग, भाषा प्रयोग के कारण और प्रवृत्ति के कारण, अपनी व्यक्तिगत प्रवृत्ति के कारण उनको रखा गया है घनानंद के समकक्ष। रसखान के समकक्ष इसलिए रखा गया है, वो रसज्ञ है, रस परिवर्तन की जानकारी, और जब वो वर्णन करते हैं ना किसी चीज का, वो रसखान की तरह खो जाते हैं ना, वो पाठक को या जो श्रोता है उसको भी उसमें अनुरक्त कर देते हैं। ये विशेषता रसखान में पाई जाती है, इसलिए रसखान को रस सिद्ध कवि कहा जाता है। ठीक वैसे ही कुछ जो है ना विशेषता आलम की है, वो रसज्ञ है, रस की अच्छी जानकारी है वो, उनको वियोग पक्ष को बहुत ही गंभीर तरीके से चित्रित करते हैं और उसमें पाठक को, श्रोता को रमा देते हैं। इस वजह से शुक्ल जी ने ये तुलना की है कि, और तुलना करते हुए कहा है कि आलम को आप रसखान और घनानंद की श्रेणी में रखेंगे तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। ध्यान रखना, यहाँ पर सिर्फ बात आलम की की जा रही है, क्योंकि काव्य में हम शेख और आलम को साथ में ही पढ़ते हैं, अलग से नहीं पढ़ते हैं। यहाँ बात सिर्फ आलम की की जा रही है, ये भी ध्यान रखना।
दोनों बातें प्रेम पर आधारित है। रस प्रेम के कारण रस परिवर्तन करते हैं काव्य में, वो रस प्रयोग करते हैं और अपने आप को बयान करते हैं, अपने व्यक्तित्व को बयान करते हैं। इसके पीछे भी कारण क्या है? प्रेम। उन्होंने दरबार तक को त्याग दिया जब उन्हें जो है खरी खोटी सुनाई गई तो, क्योंकि वो अपने व्यक्तित्व से ज्यादा अपनी प्रेमिका से प्रेम करते हैं। इस वजह से वो किसी प्रकार की बाउंडेशन, किसी प्रकार की सीमा रेखा का नियंत्रण वो स्वीकार नहीं करते। एक और बात जो पहले आपको संक्षेप में बताई गई, आलम को प्रेम की पीड़ का कवि कहा गया है और यही बात घनानंद के संदर्भ में भी कही गई है। घनानंद को भी प्रेम की पीड़ा का कवि कहा गया, लेकिन दोनों में अंतर क्या है? कोई कोई आ, बता पाएगा घनानंद के प्रेम की पीड़ा में और आलम के प्रेम की पीड़ा में अंतर क्या है?
सर घनानंद का वियोग सर शाश्वत था, जबकि सर आलम का वियोग शाश्वत नहीं था।
कैसे?
सर वो बाद में अपनी प्रेमिका से शादी कर लेते हैं।
हाँ,
आलम, तो इसलिए सर उनमें संयोग और वियोग दोनों पक्ष है सर यथार्थ की भूमि पर है, जबकि घनानंद सर शुरू से लेकर अंत तक केवल वियोग में ही रहे हैं।
करेक्ट। घनानंद का वियोग वर्णन उनका भोगा हुआ वियोग वर्णन है और वो आजीवन रहा है, अंतिम समय तक रहा। आपको पता है ना, अंतिम छंद लिखते समय भी घनानंद सुजान को संबोधित करते हुए छंद लिखते हैं और वो भी वियोग वर्णन का लिखते हैं कि अब प्राण जो है वो अधरों पर आ गए हैं और ऐसी स्थितियों में भी मैं क्या करना चाहता हूं, अपने प्रेम की उस पराकाष्ठा को अपने प्रेमिका को बताना चाहता हूं। अगर वो सुजान है तो इस चीज को समझें और कम से कम अब तो मुझे अब तो मुझे स्वीकार करें। वो मर रहे हैं ऐसी स्थिति में भी आ, अपने प्रेम को साबित करना चाह रहे हैं। इसका मतलब उनकी वियोग की जो दशा है वो लगातार प्रक्रिया में है ना, लगातार वो वियोग को झेल रहे हैं और उसको लिख रहे हैं, अंतिम छंद तक लिख रहे हैं। और दूसरी तरफ आलम का आलम का जो वियोग है, भले ही वो प्रेम की पीड़ा के कवि कहे जाते हैं, दोनों ही कवि प्रेम की पीड़ा के कवि कहे जाते हैं, आलम भी और घनानंद की। जैसा अभी विजय सर ने बताया ना कि तो एक का प्रेम शाश्वत है और एक का प्रेम जो है सीमित समय तक के लिए। संभवतः आलम को प्रेम की पीड़ा भोगने का अवसर मिला ही नहीं, वहां ऐसी स्थिति थी, आलम और शेख के मध्य उनको स्वीकृति की दिक्कत थी, है ना। दोनों एक दूसरे से प्रेम करते थे और दोनों ने एक दूसरे को चाहा, जी भरकर चाहा, दोनों ने एक दूसरे को अंगीकार किया, स्वीकार किया। घनानंद के संदर्भ में घनानंद जरूर प्रेम को जो है अपने प्रेमिका को चाहते थे और उसके लिए कुछ भी कर जाने को तैयार थे, लेकिन उनकी जो प्रेमिका है सुजान, वो नहीं तैयार थी, मतलब प्रेम एक तरफा था। दूसरी तरफ दोनों तरफा प्रेम होने के बावजूद भी सामाजिक स्वीकृति नहीं थी। एक ब्राह्मण है, एक मुस्लिम है, इस वजह से एक रंगरेजन है जो सिर्फ कपड़े रंगने का काम करती है और एक दरबारी कवि है किसी दरबार का, मुगल दरबार का। समझ सकते दोनों का स्टैंडर्ड, हर स्तर पर दोनों के बीच खाइयां हैं, लेकिन दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं। उनकी प्रेम की पीड़ा का जो विषय है ना, वो सामने वाला व्यक्ति नहीं है। जैसे घनानंद की प्रेम की पीड़ा का विषय क्या है? सुजान है, व्यक्ति विशेष है। हालांकि घनानंद इतने उदात्त बन जाते हैं अपने प्रेम की पीड़ा को अभिव्यक्त करते समय कि वो सुजान पर कोई लांछन नहीं लगाते हैं या सुजान पर कोई आरोप नहीं लगाते हैं या उसको हीन नहीं साबित करते। ये उनकी उदात्तता है, ये उनका बड़प्पन है, एक प्रेमी के नाते ऐसा होना चाहिए। दूसरी तरफ आलम को स्वीकार कर लिया गया उसकी प्रेमिका के द्वारा और उसकी प्रेमिका को स्वीकार कर लिया गया आलम के द्वारा। दोनों एक दूसरे के प्रति उतना ही प्रेम रखते हैं, लेकिन उनके बीच में जो ये सामाजिक खाइयां हैं ये खत्म होना आवश्यक है। आलम की कविता में, शेख की कविता में इन जो सामाजिक खाइयां हैं ना, इन्हीं का वर्णन है। वियोग का मुख्य कारण क्या है? सामाजिकता। वियोग का मुख्य कारण है सामाजिक दिखावा। समझ रहे हैं? दोनों में, दोनों के प्रेम की पीड़ा का जो वर्णन है उसका विषय क्या है? अलग अलग है। और इसके कई सारे उदाहरण आपको मिलते हैं। जैसे घनानंद का वियोग वर्णन का कोई उदाहरण ले लीजिए आप, और दूसरी तरफ आप आलम का कोई उदाहरण ले लीजिए। जैसे आलम ने, आलम का भी एक हमने छंद पढ़ा था, जहाँ थल की ने बिहार अनेकन ता थल कां करी बैठी चुनियो करे, नैनन में जो सदा रहते तिनकी अब कान कहानी सुनियो करे। ये छंद अभी हमने पढ़ा था ना। क्या है वियोग, कैसा है, तड़फ कैसी है, दोनों तरफ की तड़फ है ये।
मिलने, नहीं मिलने का कारण, वियोग का कारण क्या है? सामाजिक परिस्थितियाँ हैं। और इस, इन परिस्थितियों को आलम और शेख ने कैसे दूर किया? दरबार का त्याग करके, दरबार को छोड़ करके। अपने आप उन्होंने सामाजिकता को जो है रद्द कर दिया कि हमें नहीं चाहिए। और वो जाकर के क्या बन जाते? मुसलमान बन जाते। और जब मुसलमान बन जाते तो उनकी जो उनका जो वियोग है वो खत्म हो जाता है, क्योंकि उनको उनके उनकी प्रेमिका के साथ रहने का अवसर मिल जाता है। जैसे एक और एक और छंद की कुछ पंक्तियाँ देखिए आलम की। दाने को न पानी की, न आवे शुद्ध खाने की, यो गली महबूब की आराम खुशराना, खुश खाना है। वो महबूब की गली में गोते खा रहे हैं और दूसरी तरफ़ घनानंद को वो अवसर भी नहीं है। क्यों अवसर नहीं है? क्योंकि स्वीकृति नहीं है घनानंद के लिए ना, उसकी प्रेमिका के द्वारा स्वीकृति नहीं है। इस वजह से घनानंद के पास कोई ऑप्शन नहीं है। उनकी उनका वियोग जो है एक सर्वथा भिन्न है, दूसरे वियोगियों के तरह का नहीं है। और आलम के यहाँ पर वियोग कैसा है? उसमें बाध्यताएँ हैं क्या? सामाजिक बाध्यताएँ। और इस वजह से वो मिल नहीं पा रहे, वहाँ मिलन नहीं है, घनानंद के यहाँ पर प्रेम नहीं है, बराबरी का प्रेम नहीं है, इस वजह से। और घनानंद ये ये भी अंत वाले अपने पद में क्या बोलते हैं कि मैंने झूठी बातों पर पत कर लिया, मतलब प्रेम नहीं था, झूठ था, छलावा था, दिखावा था। वो सब कुछ जो घनानंद और सुजान के बीच हुआ होगा कभी, वो सब प्रेम नहीं बल्कि झूठ, छल, दिखावा था। उसके बल पर प्रेम का महल नहीं खड़ा किया जा सकता, प्रेम का मकाम खड़ा नहीं किया जा सकता। दोनों की भाषा के आधार पर भी आप देखेंगे तो बहुत बड़ा अंतर है। बेखुद, फकीर, आशिक, दीवाना, ख्याल, खुशखाना, महबूब, कजरारे, ये शब्द कैसे हैं जो उर्दू भाषा से प्रभावित है। दूसरी तरफ घनानंद की काव्य की विशेषताएँ आपको बताई थी। ब्रज भाषा का वो बेहतरीन प्रयोग करते हैं, तत्सम शब्दावली का इस्तेमाल करते हैं अपनी कविता को लिखते समय। चलिए।